नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि आरआरबी NTPC के एग्ज़ाम चल रहे हैं और इसमें कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो हर एक शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। तो उन्हीं टॉपिक में यहाँ पर वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिसमें से दो टॉपिक्स के मैंने वीडियो प्रोवाइड कर दिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप जाकर देख सकते हैं। और ये जीके की क्लास चलेगी जिसमें जितने भी इंपॉर्टेंट जो टॉपिक रेगुलर रिपीट हो रहे हैं, जब से मैं देख रहा हूँ सारे शिफ्ट के जो क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं जिन टॉपिक से, वो सारे के सारे टॉपिक मैं यहाँ पर डिस्कस करने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। तो ये उसी सीरीज़ में इसका तीसरा टॉपिक है और इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ अंतर्राष्ट्रीय संगठन, उनकी स्थापना वर्ष और उनके मुख्यालय। तो ये मैंने जो इम्पोर्टेंट हमारे अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं उनके जो स्थापना वर्ष उनके मुख्यालय मैंने यहाँ पर कलेक्ट किए हैं, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप किसी भी ऐसे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें आपका जीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उस सभी के लिए ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये पूरा का पूरा देखिए, इसमें सारे के सारे आपको मुख्यालय और उनके स्थापना वर्ष आपको पता चल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। सो गाइस, यहाँ पर जो पहला हमारा निकल कर आ रहा है वह है एडीबी, यानी कि इसका देखिए इसमें इन, इनके मैंने फुल फॉर्म भी लिखे हैं हिंदी में और इंग्लिश में भी। तो हो सकता है कि आपके फुल फॉर्म भी पूछे जा सकते हैं, कुछ ऐसे हैं इसमें जिसमें फुल फॉर्म आप लोगों को नहीं आते होंगे, तो उनकी फुल फॉर्म भी मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं ताकि आप लोग उनको भी अच्छे से समझ सकें। अगर उनसे भी क्वेश्चन बन जाए तो आपका गलत ना हो। तो पहला है हमारा एडीबी, जिसे हम बोलते हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक है। अगर इसके मुख्यालय की बात करते हैं तो इसका जो मुख्यालय है वो है मनीला, जो कि फिलीपींस में पड़ता है। और इसकी जो स्थापना की बात करते हैं तो इसकी जो स्थापना है ये 19 दिसंबर 1966 में हो गई हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो आता है यहाँ पर वो है आसियान। नेक्स्ट हमारा क्या आता है, आसियान। तो दोस्तों जो आसियान होता है इसका जो फुल फॉर्म है वो है association of South East Asian nation. जी हाँ, यहाँ पर इसका फुल फॉर्म भी याद रखना है आप लोगों को, association of South East Asian nation, जिसे हम हिंदी बोलते हैं दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ। अगर इसके मुख्यालय की बात करते हैं तो इसका मुख्यालय जकार्ता यानी कि इंडोनेशिया में है। और दूसरा जो इसकी स्थापना वर्ष है वो है 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ। नेक्स्ट हम देखते हैं ब्रिक्स हमारा आता है। तो ब्रिक्स जो है इस ये जो है कुछ देशों का समूह है, इसमें कुछ देश शामिल हैं। तो वो देशों के मैं नाम बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर पांच देश शामिल हुए हैं, शामिल इसमें हैं और पांचों देशों का ये समूह है। एक ब्राज़ील हो गया, बी से, यानी कि यहाँ पर बी से अगर हम बात करते हैं तो ब्राज़ील हो गया, आर से रशिया हो गया, आई से इंडिया हो गया, सी से आपका चाइना हो गया और एस से आपका साउथ साउथ अफ्रीका हो गया। इस तरह से पांच देश इस सम्मेलन में शामिल हैं। दोस्तों यहाँ पर इसका जो पहला शिखर सम्मेलन, यानी कि इसका जो ब्रिक का पहला शिखर सम्मेलन हुआ था ब्रिक का, अब यहाँ पर थोड़ा सा इसका फैक्ट आप जान लेते हैं यहाँ पर कि जो ये पहले जब इसकी स्थापना हुई थी तो ये पहले ब्रिक के नाम से फेमस था और उसमें चार देश हुआ करते थे, जिसमें ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना, ये चार देश हुआ करते थे। उसके बाद 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका भी शामिल हो हो गया और उसके बाद से इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा। और दोस्तों इसका जो पहला शिखर सम्मेलन है ये रूस में 2009 में आयोजित किया गया था। तो ये पूछा जा सकता है कि ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो इसका पहला शिखर सम्मेलन रूस में 2009 में आयोजित किया गया था और उसके जस्ट बाद से यहाँ पर यानी कि 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका भी शामिल हो गया था और इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यूरोपियन यूनियन यानी कि यूरोपीय संघ, यूरोपीय संघ, यूरोपीय यूनियन, इसका जो मुख्यालय है वो आपका ब्रुसेल्स बेल्जियम में पड़ता है और इसकी जो स्थापना है ये एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट हमारा आता है फीफा, सभी को पता है और फीफा का हमने देखा है कई सारे एग्जाम्स में, जो वनडे एग्जाम्स होते हैं उसमें फीफा का फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है। तो इसका फुल फॉर्म होता है federation international de football association. तो ध्यान रखना है इसका, इस बार का इसका जो आपको फुल फॉर्म है federation international de football association. और इसका अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इसका मुख्यालय की, तो इसका जो मुख्यालय है ये आपका ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और इसकी जो स्थापना है ये 21 मई 1904 को हुई थी। नेक्स्ट हमारा संगठन आ जाता है यहाँ पर आईएमएफ। आईएमएफ काफ़ी इंपॉर्टेंट संगठन है। आईएमएफ का फुल फॉर्म सभी को पता होगा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ठीक है, इसका क्या होता है full form? International monetary fund यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। इसका जो आपका मुख्यालय है वो है वाशिंगटन डीसी में और इसकी जो स्थापना है ये 27 दिसंबर 1945 ईस्वी को हुई थी। नेक्स्ट हमारा जाता है यहाँ पर इंटरपोल। नेक्स्ट क्या जाता है हमारा इंटरपोल। ये इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है। ये दोस्तों जो इंटरपोल है ये एक तरह से इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संस्था है। और इसका जो मुख्यालय है ये आपका लियोन फ्रांस में है। कहाँ पर है इसका मुख्यालय? लियोन फ्रांस में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट हमारा देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आईएलओ। तो दोस्तों जो आईएलओ यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, इसका जो मुख्यालय है ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसकी जो स्थापना है ये है 29 अक्टूबर 1919 को। यहाँ पर नेक्स्ट हमारा आ जाता है आईओसी यानी कि international Olympic committee. IOC international Olympic committee, इसका जो मुख्यालय वो है लोसाने स्विट्जरलैंड में और इसका जो स्थापना वर्ष है ये अट्ठारह सौ चौरानवे ईस्वी है। अगला हमारा है आईसीजी। आईसीजी का मतलब हो जाएगा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जिसको हम बोलेंगे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। इसका जो मुख्यालय है ये हेग यानी कि नीदरलैंड में है और इसकी जो स्थापना है ये तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को की गई थी। अगला हमारा आ जाता है आईसीसी, ये सभी को पता होगा, cricket international cricket control cricket council, international cricket council, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। इसका जो मुख्यालय है ये दुबई जो कि संयुक्त अरब अमीरात में पड़ता है वहाँ पर है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ नौ ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट हमारा जाता है आई ए E A I A E A ये जो हमारा होता है इसका है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। इसका जो मुख्यालय है वियना ऑस्ट्रेलिया में है और इसकी जो स्थापना है ये 29 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट हमारा आ जाता है नाटो। दोस्तों जो नाटो है इस, इसका फुल फॉर्म होता है North Atlantic Treaty Organisation. North Atlantic Treaty Organisation, इसका जो मुख्यालय है वो है ब्रुसेल्स बेल्जियम में और इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। नेक्स्ट हमारा दोस्तों आ जाता है नैम, यानी कि N A M, non aligned movement. इसको हम बोलते हैं नॉन अलाइंड मूवमेंट। इसका जो मुख्यालय है वो है हमारा जकार्ता इंडोनेशिया में, ठीक है। और इसके जो है ये इसका हिंदी में अगर बोलते हैं तो ये हो जाता है गुप्त, गुट निरपेक्ष देशों का ये जो है मोमेंट है। और इसका जो प्रथम शिखर सम्मेलन है ये उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में बेलग्रेड यानी कि सर्बिया में हुआ था। तो इसका प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? बेलग्रेड सर्बिया में हुआ था उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। नेक्स्ट हमारा दोस्तों यहाँ पर आ जाता है नासा। नासा सभी को पता होगा, अमेरिका की संस्था है, National Aeronautics and Space, National Aeronautic and Space Organisation, राष्ट्रीय वैमानिक और अंतरिक्ष प्रबंधन। इसका जो मुख्यालय है वो है वॉशिंगटन डीसी में। इसकी जो स्थापना है ये 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ जाता है ओपेक। तो दोस्तों जो ओपेक है इसका जो मुख्यालय है और ओपेक का जो फुल फॉर्म पहले हम देख लेते हैं, तो ये होता है Organisation of Petroleum Exporting Countries. जो पेट्रोलियम एक्सपोर्ट करने वाली कंट्रीज है उनका एक ऑर्गेनाइजेशन है ओपेक। इसका जो मुख्यालय है वो हमारा है वियना ऑस्ट्रिया में और इसका जो स्थापना वर्ष है वह है उन्नीस सौ साठ ईस्वी। नेक्स्ट हमारा दोस्तों आ जाता है ओ ई सी डी। नेक्स्ट हमारा क्या रहता है ओ ई सी डी, यानी कि organisation for Economic Cooperation and Development, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन। इसका जो हमारा मुख्यालय है वो है पेरिस फ्रांस में। इसकी जो स्थापना है ये 1948 ईस्वी में पहले ओ ई ई सी के रूप में हुई थी और उसके बाद उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में इसे ओ ई सी डी के रूप में पुनर्गठित किया गया था। अगला हम क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला है रेड क्रॉस। तो दोस्तों जो रेड क्रॉस है इसका जो मुख्यालय है इसका है जिनेवा स्विट्जरलैंड में और इसकी स्थापना है अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। नेक्स्ट हमारा जाता है सार्क। तो दोस्तों जो सार्क है ये आपका South Asian Association for Regional Cooperation, ये क्या है? South Association, South Asian Association for Regional Cooperation, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसका जो मुख्यालय है ये काठमांडू नेपाल में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। इसका जो पहला शिखर सम्मेलन है ये ढाका बांग्लादेश में हुआ था, ठीक है। अगला हमारा जाता है इंपॉर्टेंट यू एन ओ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो इसका स्थापना वर्ष भी आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है होता है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ, और इसका जो आपका मुख्यालय है ये न्यू, ये न्यूयॉर्क में है यूएसए, और इसका जो है स्थापना वर्ष है 24 अक्टूबर 1945। तो ध्यान रखना है इसका जो स्थापना वर्ष भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट हमारा जाता है यूनेस्को। तो दोस्तों यूनेस्को भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका भी मुख्यालय याद रखना है आपको, और इसका स्थापना वर्ष भी याद रखना है, कुछ इंपॉर्टेंट है जिनके आपको स्थापना वर्ष भी याद रखने हैं। तो यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. UNESCO का फुल फॉर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, इसका मुख्यालय जो है यह है पेरिस फ्रांस में। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन है ये, और इसकी जो स्थापना है ये 4 नवंबर 1946 को हुई थी। नेक्स्ट हमारा जाता है यहाँ पर यूनिसेफ। तो दोस्तों जो यूनिसेफ है ये है United Nation United Nations International Children's Emergency Fund, United Nations International Children's Emergency Fund, इसका जो मुख्यालय है ये है न्यूयॉर्क में, और इसकी जो स्थापना है ये 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आ जाता है डब्ल्यू एच ओ। ठीक है, तो दोस्तों जो डब्ल्यू एच ओ है ये हमारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन है। इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और इसकी जो स्थापना है ये 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन डब्ल्यू टी ओ, ये सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको आपको याद में रखना है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन, इसका जो मुख्यालय वो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और इसकी स्थापना है 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे। नेक्स्ट हमारा दोस्तों यहाँ पर आ जाता है वर्ल्ड बैंक, जो वर्ल्ड बैंक बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये आपका वाशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है, और इसकी जो स्थापना है ये एक जुलाई, सॉरी ये जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में हुई थी। अगला हमारा आ जाता है नेक्स्ट और लास्ट हमारा डब्ल्यू एम ओ, यानी कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। तो ये हमारा इस यानी विश्व मौसम विज्ञान संगठन, ये हमारा जो है इसका मुख्य स्थापना है, मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और इसकी जो स्थापना हुई थी तेईस मार्च 1950 को हुई थी। तो ये दोस्तों थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और उनके स्थापना वर्ष। आगे वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो हमारे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके हेड कौन हैं, तो वो भी यहाँ पर देख लेंगे कि हो सकता है कि आपका अभी आपका मुख्यालय से पूछा जा रहा, आने वाले शिफ्ट में आपका उनके हेड से क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है, तो उसको भी हम आगे आने वाले वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमें भी थोड़ा सा इंकरेजमेंट मिल सके वीडियो बनाने में और आप लोगों को भी बेनिफिट हो सके। तो मिलते हैं इसी सीरीज़ के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।